तो दोस्तों हेलो, मैं हूं RAJVEER SAGAR और आप देख रहे हो मेरा यूट्यूब चैनल है ARV BROTHERS। तो भाई ये जो तरीका मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो के अंदर क्लच प्लेटें डालने का, इस तरीके को अगर आप अपनी गाड़ी में अप्लाई करते हो तो ना ही आपकी गाड़ी में गियर अटकने की समस्या होगी, ना ही क्लच प्लेटें ख़राब होने की समस्या होगी। तो फटाफट से वीडियो स्टार्ट करते हैं, ज़्यादा समय ख़राब नहीं करेंगे। जैसे कि आप इस वक्त मेरे हाथ में देख रहे हो, ये मेरे पास एक गियर लीवर है, गियर शाफ्ट है। इससे हमारा गियर लीवर अटैच होता है। ये गियर शाफ्ट के अंदर एक स्प्रिंग होती है और नीचे की तरफ एक, एक इसकी एक प्लेट टाइप की होती है। मैं आपको दिखा देता हूँ। स्प्रिंग जो होती है, अगर स्प्रिंग इसकी टूट जाएगी या फिर लूज़ हो जाएगी तो हमारी गाड़ी के गियर हार्ड डलने लगेंगे। तो आपको जब भी क्लच प्लेट फिट करानी है या गियर से रिलेटेड कुछ चेक कराना है तो इस स्प्रिंग को खासकर ध्यान देना है। जैसे कि आप इस वक्त देख पा रहे हो, स्प्रिंग अगर इसकी टूट जाती है तो अलग से आ जाती है। अस्सी रुपये के आसपास की स्प्रिंग आती है इसकी। बाकी डिपेंड करता है आप कौन से स्टेट में रहते हो, कौन सी जगह से आप स्प्रिंग परचेज़ कर रहे हो। अगर आप स्प्रिंग डलवा लेते हो अपनी इसकी गाड़ी के अंदर तो आपकी गाड़ी की गियर की समस्या दूर हो जाएगी। जब भी गाड़ी का क्लच का काम करते हैं तो गियर समस्या दूर होने की बहुत ज़रूरी होती है, क्योंकि ये जो ऊपर आप ऊपर के दांते देख रहे हो ये भी सही होना बहुत ज़रूरी है। ठीक, क्लच का पैनल, अगर हम क्लच का पैनल खोल रहे हैं तो क्लच के पैनल की पूरी जिम्मेदारी उस क्लच के मैकेनिक को मैकेनिक की हो जाती है। चाहे वो क्लच का बैरिंग हो, चाहे वो क्लच का प्लेटें हो, चाहे वो क्लच के अंदर एक गियर शाफ्ट हो, ये पूरी कंप्लीट चेकअप हमारा होता है। तो फटाफट से इसको फिट करते हैं गियर शाफ्ट को और उसके बाद आपको आगे का प्रोसेस दिखाते हैं। ओके दोस्तों, कुछ इस तरीके से हमारा गियर शाफ्ट लगा देनी है। जैसे कि आप देख रहे हो इस वक्त बहुत ही स्मूथली अंदर जाएगी और ये गियर शाफ्ट कुछ इस तरीके से हमारा लग गई। अब ये कुछ सामान आपको दिखा देता हूँ मैं। ये है हमारा गियर डॉग, ठीक है। ये जो आप लंबा सा देख रहे हो ये गियर डॉग है, इसके जस्ट बगल में स्प्रिंग है और उसके ऊपर एक बुश है, उसके जस्ट राइट साइड में एक वार्सल है और एक इसका नट है दस नंबर का। देखो, जब हम गाड़ी में गियर लीवर से गियर डालते हैं और गियर डालने के बाद गियर लीवर हमारा वापस अपनी जगह पर आ जाता है, आपने शायद नोटिस किया होगा, अपनी जगह पर आ जाता है, तो वो तो हमारा गियर शिफ्ट की स्प्रिंग की वजह से होता है। पर जब गियर डलते हैं और गियर डलने के बाद स्मूथली एकदम डल जाते हैं, तो ये हमारा सबसे इंपॉर्टेंट काम हमारी ये चीज़ करती है। जैसे कि इस वक्त देख रहे हो, ये रोलर होते हैं, ये गियर सिलेक्टर, जो ये गियर जो ड्रम होता है उस गियर ड्रम के ऊपर वाले भाग पे ये रोलर जो है घूमता है और हमारी गाड़ी की जो गियर है एकदम प्रॉपर तरीके से काम करते हैं। अगर हम हल्की सी भी लापरवाही करेंगे इस गियर डॉग के अंदर, इसको गियर डॉग बोलते हैं, काफ़ी सारे लोग अलग अलग भाषा में बोलते होंगे, बट मैं इसको गियर डॉग बोलता हूँ, ठीक है। और अगर बात की जाए, अगर इसको छोड़ देते हो आप, इसको नहीं डालते हो, स्प्रिंग को नहीं डालते हो, इसको चेक नहीं करते हो, तो आपकी गाड़ी में गियर अटकने की समस्या आएगी, जिसकी ज़्यादा कॉस्ट भी नहीं है, सौ सवा सौ रुपये के आसपास का ये आता है। तो इसको ज़रूर चेक करें। तो फटाफट से इसको फिट करते हैं और आगे का दिखाते हैं। <clears throat> ये स्प्रिंग इसके अंदर कुछ इस तरीके से लगेगी, उसके बाद इसके अंदर एक बुश लगेगा, बुश इसलिए लगाया जाता है ताकि गियर डॉग जो है फ्री रहे। ओके, ये किस तरीके से मैं लगा रहा हूँ ये आप देख पा रहे हो, कुछ इस तरीके से उसको लगाना है हमें। और ये आपने देख लिया किस तरीके से अटैच हो गया ये गियर डॉग का रोलर, आगे ड्रम स्टार जो होता है हमारा उससे अटैच हो चुका है। ये चीज़ें बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती हैं जानना, इसीलिए मैं आपको बताया है, वरना आपको पता ही है मुझे शौक नहीं चढ़ रहा। बाकी मुझे पता है इस मेहनत का फल मुश्किल ही दोगे, काफ़ी से लोग जो फालतू की बातें करते हैं, तो कमेंट करना अच्छे लोगों को अगर हो तो आप। ये जो किक शाफ्ट मेरे हाथ में आप देख रहे हो, मैं लगाने से पहले आपको दिखा देता हूँ। इसमें एक मैं आपको देख रहा होगा, इसमें एक वार्सल लगा रहा हूँ मैं। तो ये कितनी भी बजाज की गाड़ियाँ होती हैं सभी में वार्सल होती हैं, ठीक है। अगर हीरो की बात करें, हीरो की कम गाड़ियाँ ऐसी जिनमें वार्सल होगी, पर बजाज की जितनी भी गाड़ियाँ हैं, चाहे वो हंड्रेड हो, चाहे डेढ़ सौ हो, चाहे दो सौ बीस हो, ज़्यादातर गाड़ियों में गियर शाफ्ट में ये किक शाफ्ट में वार्सल होती है, ठीक है। तो दोस्तों अभी दो बज रहे हैं रात के और नींद आ रही है, पर मैं वीडियो बना रहा हूँ क्योंकि आपके लिए वीडियो बनाना बहुत ज़रूरी है। तो ये जो वार्सल है लगाना बहुत ज़रूरी है, अगर आप वार्सल नहीं लगाओ तो हो सकता है किक हार्ड हो और किक सेल जो है कट जाए। ओके, ये जो वार्सल है ये। और किक की जो स्प्रिंग होती है इस डिस्कवर के अंदर, ये किक की स्प्रिंग चैम्बर के अंदर दी गई होती है। अगर आप इंजन खोलते हो गाड़ी का तो चाहे इसकी स्प्रिंग सही हो चाहे वो ख़राब हो, आपको चेंज करनी ही करनी है। अस्सी रुपये के आसपास की स्प्रिंग आती है, ज़्यादा महंगी नहीं आती है। तो किक के बारे में बताना मुझे लगा कैसा कि ज़रूरी है, जो चीज़ फिट हो रही है उसके बारे में बताना ज़रूरी है। तो फटाफट से इसको फिट करते हैं और आपको आगे का प्रोसेस दिखाते हैं। ये वार्सल इसमें जा चुकी है और कुछ इस तरीके से वो जो स्प्रिंग हमारी चैम्बर के अंदर है उसको अंदर बैठा देंगे और कुछ इस तरीके से घुमा के इसको प्रॉपर तरीके से पीछे की तरफ कर देंगे। जिस किक लगाने के बाद हमारे जो शाफ्ट फ्री होनी चाहिए। ये जैसे कि आप इस वक्त मेरे हाथ में देख रहे हो, ये है ऑयल पंप की गरारी। इसको हम बोलते हैं ऑयल पंप की गरारी। ये हमारे किस काम आती है, देखो इंजन ऑयल जब हम डालते हैं गाड़ी में तो क्लच कवर के अंदर ऑयल डालते हैं, आपको पता ही है। पर जब हम गाड़ी स्टार्ट करते हैं तो हमारी गाड़ी का जो ऑयल होता है नीचे वाले चैम्बर से ऊपर वाले चैम्बर में पहुँचता है। इसका काम करता है हमारा ऑयल पंप की गरारी। अगर आपको लगता है टूटी हुई है या चटकी हुई है या इसके दांते टूटे हुए हैं तो आप इसको बिल्कुल भी ढीला ना करें, डाल दें, मतलब ढील ना दें, तुरंत डाल दें, सोचे ना। ज़्यादा महंगी नहीं है, पचास से साठ रुपये के मैक्सिमम सौ रुपये के आसपास की गरारी आती है और इससे आपकी गाड़ी की परेशानी हीटिंग की, वीटिंग की, ऑयलिंग की, ऑयलिंग की सब सही हो जाएगी। तो फटाफट से इसको फिट करते हैं और आगे का प्रोसेस आपको दिखाते हैं। कुछ इस तरीके से हमने इसको फिट कर दिया है, बहुत ही आसानी से फिट हो जाएगा। ये ऑयल पंप के अंदर जाती है, इसको बोलते हैं ऑयल पंप गरारी, प्लास्टिक की होती है ये। ये हमारा बुश और ये वार्सल है, इसमें क्या ही दिखाना है, इसको फटाफट लगा देते हैं। बुश को आप जैसे मर्जी लगा सकते हो, उल्टा सीधा इसमें नहीं होता है। ये हमारा क्लच हॉजिंग है। मैं कुछ आपको बातें बता देता हूँ क्लच हॉजिंग के बारे में। देखो अगर आप क्लच प्लेटें फिट करा रहे हो, मैंने काफ़ी बार नोटिस किया है, मेरे पास काफ़ी गाड़ियाँ ऐसी आई हैं जिनमें मैंने क्लच प्लेटें कस्टमर से पूछा कब डलवाई, तो उन्होंने कहा भैया अभी पंद्रह दिन पहले, और देखा क्लच हॉजिंग को तो भैया पूरी तरह कटा हुआ है। काफ़ी सारे भाई बंधु ऐसे क्लच प्लेटें जब खोलते हैं तो क्लच हॉजिंग की गरारी जो होती है उस गरारी के अंदर बोल्ट फंसा देते हैं, उसके बाद बोलते हैं उनके पास औजार नहीं होते। तो भाई आपसे मैं माफ़ी चाहता हूँ, आपकी बुराई कर रहा हूँ, बट मैं एक बात बता दूँ, अगर आप दो सौ रुपये का टूल्स ला के अगर आप खोलते हो तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा। अगर आप ऐसा नहीं कर सकते तो भाई दुकान बंद कर लो और ताली बजाओ घर के अंदर बैठ के। बट यार प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, बोल्ट नट मत लगाओ, क्योंकि ऐसे मैकेनिक जो होता है कस्टमर की गाड़ी ख़राब कर देता है और बाद में कस्टमर रोता फिरता हुआ इधर उधर भटकता है, भटकते आत्माओं की तरह मतलब परेशान होता है वो। तो ऐसी हरकतें मत करो, ठीक है भाई। तो क्लच का कटा होना बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है, क्लच एकदम परफेक्ट होना चाहिए, निशान कहीं नहीं होना चाहिए, गड्ढे बिल्कुल नहीं होने चाहिए। क्लच होजिंग का बहुत ज़रूरी, सही होना बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है, ठीक है। इसी में क्लच प्लेट चलती है, तो फटाफट से इसको फिट करते हैं। कुछ इस तरीके से होता है, ठीक है भाई। देखो हर चीज़ का बताना आपको ज़रूरी है, क्योंकि आपको प्रॉपर तरीके से बताऊंगा जब भी तो आपको समझ में आएगा। अब ये हमारी वार्सर है, इसको प्रॉपर तरीके से हम लगा देंगे। अब एक बात और बता देता हूँ, ये हमारी क्लच प्लेटें हैं। देखो सबसे पहले पॉइंट पे हमारा क्लच हब है, दूसरे पॉइंट पे हमारा है क्लच प्लेट है, और तीसरे उसके ठीक नीचे हमारी प्रेशर प्लेट है, और जस्ट इसके ये देखो ये हमारी क्लच प्लेट है, और उसके जस्ट बगल में ये हमारा है क्लच सेंटर। जो टांगे देखने हैं, चार टांगे क्लच सेंटर है। देखो क्लच सेंटर कब ख़राब होता है, जब गाड़ी की आपकी ड्राइविंग गलत होती है तो क्लच सेंटर कट जाता है बिल्कुल बुरी तरह, और जब आपकी गाड़ी पे लोड पड़ता है या हीटिंग होती है तो आपकी गाड़ी में हब कट जाता है बहुत जल्दी, यानी कि हब और सेंटर जल्दी कट जाता है। अब मैं एक बात बताता हूँ, आपका सेंटर में क्या कटता है और क्या दिक्कत आती है। ये जो प्रेशर प्लेट आप देख रहे हो, काफ़ी सारे लोग क्या करते हैं, क्लच प्रेशर प्लेट पे रेगमाल मार देते हैं और बोलते हैं कि भैया चल जाएंगी चला लो, जबकि अस्सी या नब्बे रुपये के आसपास की आती है, मैक्सिमम सौ रुपये की। तो भाई ऐसा ना करें, रेगमाल बिल्कुल भी ना लगाएं। अगर आपको समझने वाला बंदा बोलता है रेगमाल लग के आएगा तो रेगमाल बिल्कुल भी ना मारे। आप उसे बोलो भाई नहीं डाल दे तो टेंशन मतलब पैसा मेरे पास बहुत है, बस आप ये बोल के उससे क्लच प्लेट डलवा लें, ज़्यादा कोई खर्चा नहीं आ रहा, परेशान नहीं हूँ, ठीक है। अब सेंटर में कटता क्या है, देखो भाई आपको मैं बता देता हूँ। ये जो पॉइंट देख रहे हो, ये जो मैं एरो का निशान है, इस पर पॉइंट जो है ये घिस जाता है और कुछ नहीं होता, और ये बहुत गलत है, ठीक है। तो आपको क्लच प्लेट जब भी डलवानी है तो क्लच की पूरी असेंबली कोशिश करें डलवाने की। अब काफ़ी सारे महारथी नीचे बोलेंगे कि भाई तेरे बजाय पूरा इंजन ही डाल दो, नहीं भाई पूरा इंजन मत डालो, क्लच प्लेट अगर डलवा रहे हो तो क्लच प्लेट डाल दो बस, और कुछ नहीं। और जब भी क्लच का काम कराओ तो ऑयल जरूर चेंज करो। क्लच प्लेटें कुछ इस तरीके से फिट होती हैं, जब भी आप फिट करो तो ये सेंटर में प्ले जरूर होनी चाहिए और कुछ इस तरीके से फिट करना है। अगर इस तरीके से आप क्लच प्लेट करते फिट करते हो और तरीके से बारीकी से हर एक चीज़ को जानते हो तो मैं सच बता रहा हूँ आपकी गाड़ी में क्लच प्लेट कभी ख़राब ही नहीं होंगी। एक बात और बता देता हूँ, क्लच प्लेट आप दुनिया की किसी भी अच्छी मतलब प्लेटें डाल लो, अगर आपकी गाड़ी की ड्राइविंग अच्छी है, अगर आप सर्विस टाइम पर कराते हो, अगर आप ऑयल चेंज टाइम पर कराते हो, अगर आप पूरा क्लच छोड़ते हो, पूरा अगर दबाते हो, आधे क्लच को दबाते नहीं हो, तो आपकी गाड़ी की क्लच प्लेट कभी ख़राब नहीं होंगी। अगर आप इसका बिल्कुल उल्टा है आपके साथ तो आपकी गाड़ी की क्लच प्लेट हर पंद्रह दिन में, बीस दिन में, महीने भर में ख़राब हो जाएंगी। तो ये एक तरीका होता है क्लच का चेक करने का। मैंने भी, अगर मैं अपनी पर्सनल बात करूँ, मैंने एक बाइक ली थी काफ़ी टाइम पहले दो हज़ार सोलह में, हार्ले डेविडसन सात सौ पचासी थी, तकरीबन पाँच लाख साठ हज़ार की पड़ी थी, मतलब वो छः लाख की पड़ी थी अप्रॉक्सीमेटली। तो कंपनी वालों ने मुझे सबसे पहले एक ही चीज़ बोली, भैया क्लच प्लेटों की गारंटी नहीं है, बाकी सब चीज़ों की गारंटी है। तो ये जो मैं देख रहा हूँ लगा रहा हूँ इस वक्त, ये है क्लच हमारी होल्डर प्लेट। इसमें जो स्प्रिंग लगाई है मैंने वो आप जैसे मर्जी लगा सकते हो, उससे कोई दिक्कत नहीं है। लोहे की होल्डर प्लेट इसमें दी होती है, इसमें टूटने का कोई डर नहीं होता। फिर भी जो बोल्ट हैं आपको आमने सामने है, क्रॉस बाई क्रॉस टाइट करना है, एक्स बाई एक्स, ठीक है, एक आमने एक सामने वाला बोल्ट टाइट करना है। दस नंबर के इसमें बोल्ट होते हैं, प्रॉपर टीटोमी लगा के टाइट करने हैं आमने सामने, जैसे कि आप इस वक्त देख रहे हो।
अगर आप आमने सामने बोल्ट को टाइट नहीं करते हो, जल्दबाजी में ऐसे एक ही बोल्ट को टाइट कर देते हो पूरा ऐठा मैट, तो बाकी तीन बोल्ट टाइट करने के लिए हो सकता है आपकी चूड़ी जो है स्लिप हो जाए। तो ऐसी लापरवाही ना करें। और ये बोल्ट पूरे फंसने के बाद आप गन यूज़ कर सकते हैं। गन काफ़ी हैवी होती है, हो सकता है पहले आप करो तो उसकी चूड़ी स्लिप हो जाए। ये हमारा क्लच होल्डर प्लेट का बैरिंग है और ये हमारी क्लच होल्डर प्लेट की ये क्लच हमारी है ठेसी, ये ऑयल के लिए सप्लाई के लिए काम आती है। ये ठेसी प्रॉपर तरीके से बूम करनी चाहिए। ये हमारी पिंडाउल है। अगर आप चाहते हो आपकी गाड़ी में ऑयल लीकेज की परेशानी ना आए तो कभी भी पिंडाउल के बिना गाड़ी का क्लच मत फिट करना। कब क्लच फिट ना मतलब क्लच फिट करते समय पिंडाउल लगती है और पिंडाउल के अंदर हमारी पैकिंग फंस जाती है, जिससे हमारी गाड़ी का इंजन का फेस एकदम परफेक्ट रहता है। और ये हमारी क्लच की ठेसी है, जैसे कि देख रहे हो ये ठेसी ही हमारा क्लच काम करती है जब हम क्लच दबाते हैं। और एक चीज़ और मैं आपको दिखाऊंगा, जब भी आप क्लच का काम कर रहे हो और कोई भी मैकेनिक को लग रहा है, जैसे आप किसी कस्टमर को ऐसा लग रहा है कि भाई, या किसी को भी लग रहा है कि भाई जो ऑयल लेंस होता है जहाँ से हम ऑयल चेक करते हैं ऑयल कम है या ज़्यादा है, वो काला है गंदा है, परेशान हो रहे हो उससे आप, क्या आपको ऑयल का लेवल पता नहीं लग पा रहा, एकदम काला पड़ा हुआ है, तो भाई आपको बता रहा हूँ मैं, जब भी क्लच का काम करते हो डीजल से वॉश कर दो पूरा कंप्लीट क्लच अंदर से, और उसके बाद रगड़ रगड़ के साफ़ करने के बाद एक छोटी सी चीज़ मैं आपको बताऊँगा अभी थोड़ी देर में, वो नहीं डाल देना, ठीक है। पहले मैं बोल्ट को टाइट करवाने के लिए बता देता हूँ। देखो आठ नंबर के बोल्ट आमने सामने टाइट करने हैं और जो मैं बता रहा था वो है ऑयल लेंस। इसको ऑयल लेंस भी बोलते हैं, ऑयल विंडो भी बोलते हैं, तो कुछ भी बोल सकते हो, कांच की होती है, ध्यान से फिट करना है। अगर इसे आप फिट कर देते हो तो आपको गाड़ी का जो है प्रॉपर तरीके से ऑयल का लेवल चेक हो जाएगा, पता लग जाएगा आपको। कुछ इस तरीके से लॉक लगाना है और घुमा देना है लॉक को, ये घुमा देना है, ठीक है, इस तरीके से। और ये ज़्यादा महंगा भी नहीं आता, बीस रुपये के आसपास का आता है। और हाँ एक बात और, अगर आप गाड़ी में ऑयल चेंज करा रहे हो या क्लच प्लेटें चेंज करा रहे हो, बेशक आपने अपनी गाड़ी में ऑयल पंद्रह दिन पहले चेंज कराया या क्लच प्लेट पंद्रह दिन पहले, सॉरी ऑयल फिल्टर पंद्रह दिन पहले लगवाया, तो ऑयल फिल्टर आपको पंद्रह दिन बाद हो या बीस दिन बाद हो, जिस दिन क्लच प्लेट चेंज कराते हो अपनी गाड़ी में आप, तो उस दिन आपको अपनी गाड़ी में ऑयल फिल्टर और इंजन ऑयल, ये दो चीज़ें तो डलवानी ही डलवानी है, मतलब इसमें कोई ढील नहीं देनी। क्योंकि होता क्या है, हमारी गाड़ी के जो इंजन ऑयल होता है पुराना काला, वो सारा का सारा ऑयल ऑयल फिल्टर से छन के जाता है। अगर आपकी गाड़ी में ऑयल फिल्टर वापस आप पुराना लगा दोगे तो आपकी गाड़ी का जो ऑयल फिल्टर होता है उसमें ऑयल कम से कम सौ ग्राम भरा होता है, तो वो जो भरा हुआ ऑयल होता है वो सारा का सारा नए ऑयल में मिक्स हो जाता है। तो भैया वही वाली बात हो जाएगी कि आपने एक साफ बाल्टी पानी में एक नाले के पानी की एक बूंद डाल दी बस, तो बात क्या फ़ायदा, फिर सब बेकार हो गया ना। जब भी आप क्लच फिट करते हो तो किक की सील आप नहीं डाल दो, किक सील जो होती है बीस तीस रुपये की आती है, ज़्यादा महंगी नहीं आती है। इससे आपकी गाड़ी के लिए फ़ायदा है। अगर आपको लगता है ऑयल लीकेज हो रहा है तो ऐसा कर सकते हो, वरना तो फिर आपकी इच्छा है, आपकी बगैर मर्जी के तो कुछ हो नहीं सकता ना, ठीक है भैया। तो ये जो इंजन है कंप्लीट फिट हो चुका है। इसका आपको अगर पहला पार्ट देखना है तो इसी वीडियो इसी वीडियो के आसपास मिल जाएगा आपको। अगर इसका दूसरा पार्ट देखना तो ARV SAGAR channel में मिल जाएगा। आप ARV SAGAR channel को सब्सक्राइब कर सकते हो। बाकी पूरे दिन अपनी जो वर्कशॉप की जानकारी है, छोटी छोटी स्टोरियाँ हैं, छोटे छोटे क्वेश्चन आंसर हैं, ये सब मैं अपनी स्टोरी पे करता रहता हूँ। व्हाट ये Instagram की स्टोरी पे, Instagram पे चाहो तो आप फॉलो कर सकते हो, कमेंट बॉक्स में लिंक आपको मिल जाएगा। अगर ना मिले तो वीडियो डिस्क्रिप्शन में देख लेना, अगर वहाँ भी ना मिले तो भैया कुछ मत देखना, सोना आराम से मज़े करना और ज़िंदगी बिताना बढ़िया करके। बाइक चला के क्या करोगे आप, ठीक है, मिलते हैं।